योजनाएं बनना, योजनाएं पूरी होना बहुत स्वाभाविक होता है, लेकिन शायद हिंदुस्तान में जितनी तकलीफें मां नर्मदा को झेलनी पड़ी, इस योजना को झेलनी पड़ी, दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं थी जिसने इसमें रुकावटें पैदा न की। वर्ल्ड बैंक ने फैसला कर लिया, सरदार सरोवर डैम के लिए पैसे नहीं देंगे। भारत के लिए हजारों करोड़ रुपए की इतनी बड़ी योजना आर्थिक मदद के बिना हो नहीं सकती थी। और उसी वर्ल्ड बैंक ने कहा कि पर्यावरण के विरोधी हैं, अपप्रचार की आंधी चलाने वालों ने इतना झूठ फैला के रखा था। भाइयों बहनों, हमने भी ठान ली थी, वर्ल्ड बैंक और नो वर्ल्ड बैंक, हम भारत के पसीने से सरदार सरोवर डैम बना के रहेंगे। और आज आज इसने बना दिया। जिस वर्ल्ड बैंक ने एनवायरमेंट के नाम पर, पर्यावरण के नाम पर सरदार सरोवर डैम को मदद करने से इनकार कर दिया था, दो हज़ार एक में कच्छ के भूकंप के बाद उसका पुनर्निर्माण हुआ और वो eco friendly, environment friendly development हुआ। उसी वर्ल्ड बैंक को Gujarat के भूकंप के काम को वर्ल्ड बैंक का एनवायरमेंट का सबसे बड़ा अवार्ड, ग्रीन अवार्ड Gujarat को देने के लिए मजबूर होना पड़ा था।